साथियों, लास्ट वीडियो में हमने सीखा था कि कंपनी में एम्प्लॉयज़ की जो सैलरी शीट है वो कैसे क्रिएट करते हैं और मैंने आपको किस फील्ड में कौन सा फार्मूला अप्लाई करना है ये मैंने आपको सिखाया था। बेसिकली आज के इस वीडियो में हम उसके आगे एक एडवांस स्टेप करने जा रहे हैं and that is salary slip design. आपने यहाँ से सैलरी स्लिप क्रिएट कर ली है। अब बात आती है कि आप लोग सैलरी स्लिप कैसे क्रिएट करेंगे, तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ एम एस वर्ड में सैलरी स्लिप डिज़ाइन के बारे में। और इसके अगले वीडियोज़ में हम सीखेंगे कि जो आपने सैलरी स्लिप क्रिएट की है उसमें सैलरी जो सीट है इससे डेटा वहाँ पर कैसे लेके आएंगे ऑटोमेटिकली, ये हम अगले वीडियो में सीखेंगे। बेसिकली आज की इस वीडियो में सिर्फ और सिर्फ सैलरी स्लिप कैसे क्रिएट करना है, कैसे डिज़ाइन करना है, ये सीखेंगे। So let's start. तो सबसे पहले आप लोगों को अपना खोल ओपन करना है एम एस वर्ड एंड इसके बाद आप लोगों को जाना है, कुछ सेटिंग्स करनी है। सबसे पहले जाइए पेज लेआउट में एंड यहाँ पे जो ओरिएंटेशन है इसको कर लीजिए लैंडस्केप एंड इसके बाद मार्जिन पे कर लीजिए यहाँ पर narrow top bottom left right से one point twenty seven centimetre and इसके बाद हम लोग यहाँ पर एक बॉर्डर अप्लाई कर देते हैं, कुछ इस टाइप से बॉक्स कर देते हैं एंड यहाँ से हमने ओके कर दिया, तो यहाँ पर बॉर्डर अप्लाई हो चुका है। अब क्या करेंगे, सबसे पहले आएंगे इंसर्ट में एंड यहाँ से हम लोग दो रोज यहाँ से इंसर्ट कर लेंगे। तो सबसे जो पहले वाली रो है यहाँ पर हम लिखेंगे जो कंपनी का नाम होगा वो आप यहाँ पर टाइप करेंगे। तो हमने यहाँ पर टाइप कर दिया है new tech solution private limited and इसके बाद हमने यहाँ पर नीचे सेल में कर दिया है जो एड्रेस है उन्नाव बीस अट्ठानवे जीरो एक एंड हमने यहाँ पर लिख दिया है यू पी। अब क्या करेंगे, इसको थोड़ा सा फॉर्मेट करेंगे। तो हमने यहाँ पर कंपनी का नाम कर लिया है सेलेक्ट एंड इसके बाद जो इसका साइज है मैं कर देता हूँ ट्वेंटी एट पॉइंट एंड इसके बाद जो इसका कलर है मैं कर देता हूँ वाइट, या अभी ना करूँ तो कोई दिक्कत नहीं है, उसको मैं कर देता हूँ बोल्ड एंड इसके बाद सेंटर, ठीक है। एंड इसके बाद जो इसका कंटेंट है वो मैं रखने वाला हूँ, जो इसका फॉर्मेट रहेगा, फॉन्ट फेस रहेगा, वो रहेगा लुसीडा फैक्स। Then इसके बाद यही काम करना है हमको इस एड्रेस में, इसका हम साइज करने वाले हैं यहाँ पर एटीन एंड इसका कलर कर देते हैं हम लोग यहाँ से ग्रीन, ठीक है। जो भी आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं आपकी सुविधा के अनुसार। और इसको हम सेंटर में कर देते हैं और जो टेबल का लेआउट है, जो टेबल का डिज़ाइन है वो भी चेंज कर देते हैं। और हम लोग यहाँ से जो सेकंड वाला है इसको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं फोर्थ, यानी light list accent two and इसके बाद ये भी बोल्ड नहीं हुआ, शायद बोल्ड हो गया, ठीक है, चलिए। Then इसके बाद इसको हम ऐसे ही रहने देंगे। Then इसके बाद हम लोग इसके पहले और इसके बाद में स्पेस ऐड कर देते हैं ताकि थोड़ा सा अच्छा रहे, ठीक है। चलिए अब बारी आती है कि हम लोग यहाँ पर उन फील्ड्स को क्रिएट करें जिनकी हमें आवश्यकता पड़ने वाली है। बट उसके पहले यहाँ पर देंगे एक heading and that is salary slip.
Salary slip. इसका जो साइज है हम कर देते हैं ट्वेंटी सिक्स, ताकि थोड़ा अच्छा लगे देखने में। ठीक है, आप लोग अपनी सुविधा के अनुसार फिट कर सकते हैं, अपने जो भी आपकी इच्छा है उसके अनुसार आप यहाँ पर इसको ले सकते हैं। और मैं इसको कर देता हूँ, जिसका फॉन्ट फेस है मैं कर देता हूँ कैम्ब्रिया मैथ। चलिए, एंड इसका कलर मैं कर देता हूँ यहाँ से ब्लू। चलिए, एंड इसके बाद हम लोग यहाँ पर ले लेते हैं एक टेबल इंसर्ट कर लेते हैं। तो ये इंसर्ट में यहाँ से आप ले लीजिए टेबल, मैं ले लेता हूँ यहाँ पर कुछ इस टाइप से। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर आप लोगों को फोर फोर कॉलम रखने हैं। चलिए, सबसे पहले हम यहाँ पर लिखते हैं कि जो सैलरी स्लिप आप क्रिएट कर रहे हैं उसका मंथ कौन सा है, और उसके पहले हम लोग यहाँ पर जिसका फॉन्ट साइज है वो मैं कर देता हूँ यहाँ से एटीन पिक्सल का, कितना एटीन पॉइंट का सॉरी। एंड इसके बाद जो यहाँ पर रहेगा फॉन्ट फेस वो रहेगा लुसीडा फैक्स, एंड जो कलर रहेगा वो रहने वाला है ब्लैक। चलिए, मंथ मंथ एंड यहाँ पर लिख देते हैं हम लोग ईयर। मंथ ईयर के बाद में हम यहाँ पर लिखेंगे एक नया term and that is employee name. And इसके बाद यहाँ पे इन्होंने कितने दिन काम किया है यानी कि वर्किंग डेज, ठीक। एंड इसके बाद यहाँ पर फील्ड और लिख लेते हैं लाइक डेट क्या है जिस दिन इस स्लिप को प्रिंट किया गया है या बनाया गया है। एंड इसके बाद डिजिग्नेशन, उनका पद कौन सा है यानी ओहदा कौन सा है क्या है। एंड इसके बाद उन्होंने छुट्टियाँ कितनी ली हुई हैं। एंड इसके बाद ये आपका हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे हम लोग यहाँ पर बनाएंगे दो कॉलम। जो पहला कॉलम रहेगा वो रहेगा अर्निंग का, इन्होंने इनकी जो अर्निंग टोटल है वो कितनी है हम लोग यहाँ पर इन फील्ड में लिखेंगे। तो earning, E A R N I N G, earning. And इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे डिडक्शन, कि जो इनकी सैलरी है उसमें कटौती कितने की करनी है। एंड इसके बाद हम लोग यहाँ पर जो अर्निंग वाला सेल है एंड जो इसके बगल में है उसको कर देंगे मर्ज। राइट क्लिक करिए, सेलेक्ट करने के बाद मिलेगा ऑप्शन मर्ज सेल का, यहाँ पे क्लिक कर दीजिए। एंड इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे आना है सेल अलाइनमेंट पे, और आप लोगों को यहाँ पर जो बीच वाला है अलाइन सेंटर, इस पर क्लिक कर देना है। एंड यही काम आप लोगों को इस पर करना है, इसको सेलेक्ट कर लीजिए एंड यहाँ पर मर्ज सेल कर दीजिए एंड इसको आप यहाँ से सेंटर कर लीजिए, सेल अलाइनमेंट पे क्लिक करके अलाइन सेंटर। चलिए, और इसको हम थोड़ा सा फॉर्मेट कर देते हैं, जो इसका बैकग्राउंड है वो कर देते हैं कुछ इस टाइप से, एंड जो इसका कलर कर देते हैं वो तो वाइट है ही, एंड इसको हम कर देते हैं यहाँ से बोल्ड, बोल्ड भी है, एंड इसका साइज थोड़ा सा इंक्रीज कर देते हैं ताकि अच्छा लगे। चलिए, अब क्या करेंगे, अब यहाँ पर हम लिखेंगे कि जो अर्निंग के इनके सोर्स रहे हैं वो कौन कौन सा है। तो सबसे पहले इनकी सैलरी है बेसिक, वो लिखेंगे बेसिक पेमेंट या लिख सकते हैं बेसिक सैलरी, तो हमने यहाँ पर लिख दिया है बेसिक पे। एंड इसके बाद यहाँ पर लिखते हैं डिडक्शन में जो इनका कटने वाला है एंड that is advance, कि इन्होंने एडवांस कितना लिया था। पहले हम क्या करते हैं, जो इनकी अर्निंग के सोर्स हैं वो लिखते हैं। बेसिक पे हो गया, एच आर ए हो गया, आपको टैप करते आना है तो ऑटोमेटिक यहाँ पर जो रो है इंसर्ट होती जाएगी। एच आर ए के बाद कन्वेंस, ठीक, कन्वेंस के बाद में लिखते हैं हम लोग यहाँ पर बोनस, ठीक, बोनस। एंड इसके बाद यहाँ पर लिखते हैं हम कि जो उनकी ग्रॉस सैलरी है वो कितनी है, वो हम यहाँ पर लिखेंगे ग्रॉस सैलरी, ठीक। एंड इसके बाद हम लोग यहाँ पर लिखते हैं इनके जो डिडक्शन वाले फील्ड हैं, जैसे कि एडवांस हो गया, जो उन्होंने छुट्टी ली थी उसका पैसा कितना कटना है, तो लीव का डिडक्शन। एंड इसके बाद जो इनका ई एस I है वो कितना है, इसके बाद ई पी एफ यानी एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड कितना है, एंड इसके बाद जो टोटल इनका है क्या डिडक्शन, वो यहाँ पर हम प्रिंट करेंगे, तो टोटल टोटल डिडक्शन, ठीक। चलिए, तो हमने यहाँ पर इन फील्ड्स को क्रिएट कर लिया है। Then इसके बाद हम यहाँ पर जो इनकी नेट सैलरी है वो यहाँ पर प्रिंट करेंगे, जो इनकी निकलेगी gross salary minus total deduction, क्योंकि जो ये फार्मूलाज हम लोग एक्सेल में अप्लाई कर चुके हैं। अगर आपने उन इस वीडियो को नहीं देखा तो आप उसको देख लीजिए, क्योंकि जो इसके बाद वीडियो आने वाला है उसमें आपको इन दोनों ही वीडियोस की हेल्प मिलेगी, यानी उसकी जरूरत पड़ेगी। एंड इसके बाद यहाँ पर लिख देते हैं कि जो अमाउंट है वो कितना पे करेगी कौन, कंपनी, तो पेएबल अमाउंट। तो हमने यहाँ पर इन फील्ड्स को क्रिएट कर लिया है। Then इसके बाद हम लोग यहाँ पर थोड़ा जो इसकी साइज है, ठीक है, इसको इंक्रीज कर देते हैं, यहाँ से कर देते हैं वन पॉइंट फाइव, सही है। चलिए, एंड इस ये तो सही आ रहा है, इसके पहले थोड़ा सा जोड़ देते हैं स्पेस बिफोर, अब सही है। चलिए, इसके बाद जो ये फील्ड्स हैं इनका बैकग्राउंड कलर चेंज कर देते हैं, तो आपको इन कलर इनको करना है सेलेक्ट। एंड इसके बाद मिलेगा आपको ऑप्शन पैराग्राफ सेक्शन में, यहाँ से आप बैकग्राउंड सेट कर सकते हैं। तो मैं इसका कलर कलर कर देता हूँ ग्रे, लाइट ग्रे। एंड इसके बाद यही काम मैं कर देता हूँ इसमें भी लाइट ग्रे। एंड यही काम हमको इन सब जो कॉलम्स है सब में करना है, तो हमने यहाँ से इनको कर दिया है। तो आपका इतना कंटेंट तैयार हो गया है। Then इसके बाद आप लोगों को यहाँ पर लिखना है कि जो एम्प्लॉय का नेम है, एम्प्लॉय नेम एंड यहाँ पर डायरेक्टर, ठीक, डायरेक्टर। और मैं जो इनका कलर है, जो साइज है कर देता हूँ ब्लैक, और साइज कर देता हूँ लाइक एट्टीन, एट्टीन सही रहेगा, ट्वेंटी भी सही है, ट्वेंटी कर देते हैं। एंड इसके बाद जो इसका रहेगा फॉन्ट फेस मैं कर देता हूँ like Lucida hand writing. And इसके बाद हम लोग यहाँ पर इसको एक नई लाइन में लेके आएंगे, बट ये तो पूरे ही इसमें आ गया है, कोई दिक्कत नहीं इससे। इसके बाद क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर कर्सर यहाँ पर है, क्या कर दीजिए यहाँ पर लगा लीजिए डॉट, क्योंकि हमें डॉट की रिक्वायरमेंट है। एंड इसके बाद थोड़ा दो बार दो तीन बार टैप की प्रेस कर दीजिए एंड यहाँ पे आप लोग डॉट लगा लीजिए, मैंने यहाँ पर लगा दिया है। Then इसके बाद यही काम आपको करना है यहाँ पर डायरेक्टर में, तो आप देखेंगे कि थोड़ा सेटिंग सही से हो जा रही है।
एम्प्लॉय नेम की। आपको थोड़ा इसको कस्टमाइज कर लेना है अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार। अब क्या करना है, आपको इन दोनों ही रोज़ को करना है सेलेक्ट एंड इसका जाना है आपको यहाँ पर और कर लेना है वन पॉइंट ज़ीरो, ठीक है। एंड इसके बाद रिमूव स्पेस आफ्टर पैराग्राफ, तो आप देखेंगे यहाँ पर जो आपके कंटेंट थे एक ही पेज में आ चुके हैं। तो आप लोग इस टाइप से सैलरी स्लिप क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि जो इसके बाद आने वाली वीडियो है उससे आपको काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। एक्सेल और वर्ड में आप एक्सपर्ट होने वाले हैं। सो गाइस, इसके पहले हमने सात वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, आप उनको भी देख लीजिए तो आपको वहाँ से काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। सो गाइस, अगली वीडियो में हम लोग समझेंगे कि जो एक्सेल में जो हमने सैलरी शीट क्रिएट की हुई है उससे डेटा हम एम एस वर्ड में कैसे लेके आएंगे और ऑटोमेटिकली सैलरी स्लिप इस रिकॉर्ड के अनुसार कैसे जनरेट होंगी ऑटोमेटिकली, अगली वीडियो में समझेंगे। सो गाइस, मिलते हैं स्टूडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thank you friends.